ओलम्पिक में विनेश फोगाट अयोग्य घोशित कर दी गए विनेश फोगाट का वजन 100 ग्राम जादा बताया गया जो कि मानक से अधिक है और इसके बाद पूरे 140 करोड भारतियों का सपना तूट गया वो भारतिय जो आस लगाए हुए थी कि कुछती में भी इस बार हमें गोल्ड मेडल मिलेगा विनेश फोगाट को खूब बधाईयां मिल रही थी विनेश फोगाट ने प्री क्वाटर और क्वाटर फाइनल में जो प्रदर्शन किया वो बेहद ही जादा बहतरीन रहा और उसके बाद आज ये दुखत खबर निकल कर सामने आई कि विनेश ने कहा कि आप चैंपियन है फोगाट आप इस बात को याद रखेगा कि आप चैंपियन है आपके आदत है कि आप चैलेंज को हमेशा लेती हैं आप चैलेंज विकार करती हैं और इस बार भी आप चैलेंज विकार करेंगी आप हमारे लिए विजेता हैं हम आप पर बहुत गर्व महसूस करते हैं, आप फिर से आईएगा, हम सब आपके साथ हैं, प्रदान मंत्री नरिंद्र मोदी एक्स हैंडल पर ये पोश्ट साजह करते हैं और विनेश फोगाट को बताते हैं, कि आज जो मुझे महसूस हो रहा है, काश ये सब्द बया कर पाते, मैंने जो लिखा है, शायद ये शब्द बया नहीं कर पाए, जो मैं महसूस कर रहा हूँ, मुझे बहुत दुख हो रहा है, निकिन मैं जानता हूँ, आप फिर वापस आएंगी, आप एक ऐसी चैंपियन है, जो सारे चैलेंज को स्विकार करती हैं, सारे चैलेंज को अपनाती हैं और उससे जीत कर वापस आती हैं, आज जो हुआ, वो बेहत दुखद है, लेकिन आप हमेशा से एक बहुत बड़ी चैंपियन थी, चैंपियन हैं और चैंपियन रहेंगी, प्रदान मंत्री नयुन मोदी एक्स हैंडल पर ये दुख जाहिर करते हैं और उसके बाद विनेश फोगाट के लिए आज वाकई बेहत दुखद दिन है, विनेश फोगाट का वजन मात्र सौ ग्राम जादा हो गया, जिसके वज़े से आज ओलंपिक से बाहर हो गई फोगाट, लेकिन वाकई में फोगाट ने जो बीते दो मैच खेले हैं, चाहे वो जापान से हो, उक्रेन से हो, दोन में हमें गोल्ड मेडल मिलेगा, हम सोन पदक जीतेंगे, लेकिन शायद ये सपना अधूरा रह जाएगा, फोगाट की वो एक कदम की दूरी, अब कोसु मेल की दूरी बन गई है, क्योंकि फोगाट उस मानक पर नहीं उतर पाई, जिस मानक में ये तै किया गया था कि 50 केज की वजन फ्रेस्टाइल में रहना चाहिए, लेकिन वो वजन मात्र 100 ग्राम जादा रह गया और इस 100 ग्राम जादा वजन की वजह से आज सोगाट उलम्पिक से बाहर आ गई है, पुरा देश इस वक्त मायूसी में है, पुरे देश में मायूसी चाही हुई है, लेकिन पूर देश इस बात को वाकई जानता है कि विनेश वाकई में चैंपियन है और चैंपियन ही रहेंगे।